जबस्क्राइब दोस्तों मैं नुट्री गुश्वामी स्वागत करता हूँ पर फिर आपका अपने यूट्यूब चैनल उपकार रिजाद है आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वारा है कि इससे पहले हमने जितने भी वीडियो आपको डेलिवर किये थे लेकिन आज का जो वीडियो है इसमें आपको इंफोर्मिशन देंगे कि कैसे हम एक सिंगल इंवेस्मेंट से दो अलग अलग तरह के बहुत बढ़े बिजन्स टार कर सकते हैं किस तरह से हम भिजनेस चुरू करेंगे किस तरह से उन की Lieutenant हम पर्शस करेंगे और एक बार पर्शने करते हैं उससे दो त्रह के सकते हैं तो इस वीटियो करें करें के लिए मैं आप ज़िए को आज यह इलां आ वीडियो शेयर कर रहा तो अगर आप चाहते हैं कि मात्र एक इंवेस्टमेंट से हम दो अलग तरह के बिजनेस शुरू कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं आपको लैब के अंदर ले चलते हैं दिखाते हैं किस तरह से करके मज में से कई सब्सक्रीन कि दोस्तों जैसा कि मेरे आपको बताया कि हम हमारी कंप्रें यानि कि योंकार इंडिया जिस तरह एक मश्रूम के उपर काम करती है मश्रूम की सीड प्रोडक्शन को लेकर जैसा कि आपको यहां पर दिख रहा होगा यहां सीड मैनुफेक्श्रिंग होती है मश्रूम क्या यानि कि मश्रूम का स्पॉन हम जिसको बोलता है वो सिर्फ एक वराइट मश्रूम के प्रोडक्शन में भी यूज होती है तो सिंपली वह मैं सस्पेंस आपका खतम कर देता हूं कि किस तरह से हम मात्रेक इंवेस्ट्मेंट से यानि कि अगर आप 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 अटोगलेव, लैमिना, एरफ्लोर, एर करिशनर एक बार खरीते हैं तो आप इससे इस्पोन का बजने Schritt कर ही सकते हैं 3 1 2 का मश्रूम श्रूम का भी बिजनर कर कर सकते हैं . बहुत अच्छी कारण्टी के mushroom spawn की डिमांड धेश में ही है जिसलिक हम सभी देख रहे है कि mushroom का जो production है और mushroom का consumption है दोनों ही बहुत तेजी के साथ हमारे देश में मढ़ रहा है क्योंकि mushroom की जो भी वराइटी इंडिया में यूज़ होती है यानि कि जो सिर्फ वा सिर्फ आप एक ही मशीन यानि कि जो मैं आपको मशीन ने बताई है आटोकलेव, लैमिनार, एर करनिश्टर इन तीन चीजों से ही आप एक बिजनेस जो पहला बिजनेस हमारे मश्रूम का स्पॉन बनाना वो आप स्टार्ट कर सकते हो और मश्रूम का स्पॉन के वाल एक वराइटी का नहीं, ओइस्टर, बटन, मिल्की, गैनोडर मशिटा के लाइन स्पैन, किसी भी वराइटी का आप बना सकते हैं क्योंकि इसमें सेम मशीन, सेम स्पेस, सेम इंफ्रास्ट्रक्चर की रिक्वार्मेंट होती है तो एक बिजनेस तो यह हुआ, दूसरा बिजनेस मैंने आपको बताया को ओडिसेब मिलिटरिस का, ओडिसेब मिलिटरिस का बिजनेस में आप इन मशीनों की साहता से स्टार्ट कर सकते हो साथ ही साथ आप oyster mushroom का contract farming भी कर सकते हैं जी हाँ, oyster mushroom का बीज बनाने के साथ आप किसानों को दीजिए युवाओं को दीजिए, जो लोग रोजगार की तलाश में हैं उनको दीजिए और आप उनसे purchase कर लेजिए अगर आप dry mushroom खुद नहीं सेल कर पा रहे हैं जो हमारे साथ टायब कर सकते हैं तो हम लोग आपसे purchase करेंगे तो इस तरह से एक ही मशीन दी से आपने mushroom इस्वन मनाया कॉंडी से भी किया oyster mushroom की contract farming भी की इसके साथ साथ आप गेरोडर्मा का cultivation भी कर सकते हैं इनी मशीनों की requirement भी गेरोडर्मा के लिए होती है जैसा कि हम जानते कि गेरोडर्मा मश्रूम का जब भी हम cultivation करते हैं तो उसमें जो उसका sourdust हो ता इसको sterilize किया जाता है तो sterilize करने के लिए इसमें autoglave की requirement होती है जब हम उसमें cultured याने की seat डालते हैं तो उसमें laminar airflow की requirement होती है तो इनी दो मशीनों से आग गेरोडर्मा मश्रूम का भी cultivation कर सकते हैं तो जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया था कि एक investment मतलब सिंगल investment में आप machines खरी दिए autoglave, laminar, air conditioner इनसे मश्रूम के seat बनाईए contract farming करिए और इस्टर मश्रूम का अगर आप बेज सकते हैं तो ठीक है नहीं बेज सकते हैं तो हमें sale कर दीजे हम आपसे contract से साथ उसको purchase करेंगे तीसरा गेरोडर्मा मश्रूम का बहुत अच्छा बिजनस है जैसा कि हम सभी जानते हैं कि गेरोडर्मा मश्रूम anti-cancer activity के लिए जाना जाता है और इसके अंदर बहुत सारी और भी कई properties होती है जो joint pain, diabetes, energy, immunity, stamina इन सब में काम आती हैं और सबसे अच्छा असका उपयोग anti-cancer activity के लिए यानि कि cancer के against किया जाता है तो गेरोडर्मा मश्रूम का भी बिजनेस आप लोग इससे कर सकते हैं इसके साथ तीसरा बिजनेस इसका होता है कॉडिसेब मश्रूम का सौरी चोथा बिजनेस तीम बिजनेस तो मैं बता चुका हूँ मश्रूम के सीर प्रोडक्शन इसमें आप ओइस्टर बटन मिलकी गेरोडर्मा का सीर प्रोडक्शन करके सीर बेच सकते हैं ओइस्टर मश्रूम की दूसरा बिजनेस कॉल्डर्क्ट फार्मिंग कर सकते हैं तीसरा बिजनेस गेरोडर्मा का कल्टिविशन कर सकते हैं तो ग्यानोर्माई काल्टिविशन में और लेमिनर की आवश्रता होती है चौता बिजनेस यानि कि आप कॉर्डी सेप मिलिटर्स मश्रूम का प्रड़क्शन हलाकि कॉर्डी सेप मिलिटर्स के लिए कुछ बेसिक दो और तीन मशीनों की आवश्रता और होती है वो मैं अभी दिखाता हूँ आपको सबसे पहले हम ले चलते हैं आपको उन मशीन सको दिखाने के लिए जिनके माणियम से हम यह तीन और चाव बिजनेस शुरू करेंगे इसको परसे लोगते हैं इसको वाटोक्लेब होते हैं इसकी रेज पचास से दोसो इटर तक ही होती है यह पचास लिटर से शुरू होता है 200 लिटर औहां सो लिटर तर जाता है तो यह सी काफी लगनी रेज है अब हमारी जितनी आश्यक्ता होती है और जितना इंड्रस्मेंट हम करना चाते हैं उससे सबस्को पर्चिस कर लेते हैं सब्सक्राइं दो व्यूर्ण करते हैं हम आपको लगता है आप बार जरूर अशार दीजेगा अ यह एक दूसरा शींद जिसको लेमिना निलविड़ प्लो के नाम से जानते हैं यह लेमिनैब्र प्लो इसके लिए your backbone है कियो कि हम जो भी काम करेंगे ज़त्रा भी काम करेंगे इस लेमेद सथार, करते हैं क्योंकि यहां पर हाइजीन बहुत जादा करके रखता है तो यह मशीन भी उतना ही आवश्यक है ज़त्रा कि हमारा आटोक्लेव हैं यह दो बेसिक मशीन हैं जिनकी हेल्प से आप चारो केटन में स्टार्ट कर सकते हैं तीसरा और सबसे मैट्वाण इस्ट्रूमेंट हमारा यह AC है यह यह इस पूरी लैब की तो कुलिंग करता ही है हमें अपना लेवरेटरी इस तरह से मेंटेन हो जाया जाया हैं उतों लैब के काई यक्ति वेशन करना है तो जिसलेब में हम ब49 ब्र निकलने मजरू कि में लोग जा है धाया कि यहां पर यह भी उसके उसप है जिसकी बज़े से यहां पर इसकी जो cooling है वो आती रहती तो थोड़ा सा हम hole इसके gate में यहां दिखा दीजे इसके gate में हम लोग थोड़ा सा hole कर सकते हैं जिसकी बज़े से इसकी cooling इस रूम में पर ऐसा है estári asked penis में हमारा कीवल 1 और कि हाईजीन का में ध्यान रखते हैं इसलिए कहीं किसी को से इन्फेक्शन किसी को नहीं कर तो देखिए आपने किस तरह से देखा यह मातर तीन बेसिक इंस्ट्रूमेंट की हैल्व से आप चार बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो एक सा चार बिजनेस शुरू कर सकते हो जिसमें पहला है मश्रूम स्पॉन का प्रॉड़क्शन दूसरा है फईस्टर मश्रूम की मश्रूम इस्पॉन मनाएए लोगों को उसकी खे तो आप हमसे संपर कर सकते हैं तीसरा बिजनेस गैनोडर्मा का है गैनोडर्मा मश्रूम को भी आप कल्टीवेट कर सकते हैं इस इनी मश्रूम की हल्प से तो कि उसमें भी आटोपलेब और लेमिनार फ्लो की आवश्यक्ता होती है चौधा बिजनेस हमारा है कॉड़िसयफ मश्रूम का इस हाला कि कॉड़िसयफ मश्रूम की कल्टिविशन में बहुत छोटी दो और टीन मश्रूम की और रिकॉर्मेंट होती है जैसे की हिमिडिफायर, शेकर और डिहाइड्रेटर वो बहुत कम एक्सवेंस से आप लोग पर् बस सिर्फ ओइस्टर मश्रूम के रूम की जो कूलिंग है उसी से इसका टेंपरिचर इतना मेंटेन होता है अलाकि उपर आप देखिए फॉल सीलिंग हम लोग थूरा सा टेंपरिचर मेंटेन करने के लिए कुछ एक्स्ट्रा एफर्स लगा सकते हैं वाल पर भी आप चाहे है और हम लोग पुछले साथ साल से सक्सेस्फुली इन चारों बिजनिस को रन कर रहे हैं और पूरे इंडिया में इसकी सप्लाइब कर रहे हैं तो अगर आप नए हैं यंग हैं युवा हैं और रोजगार की दलाश में है तो यह बिजनिस आपके लिए बहुत अच्छा हो स जो हमारी कंपनी प्रयासरत है उस रास्ते में या उस देशा में ये वीडियो एक नया कदम साविद हो सकता है